Hello friends, my name is Nargish Gupta. In last video we have discussed about the recurrence relation solution in algorithm design using recursive tree method. In this video we will take another example based on a recursive tree method. So यहाँ पर जो question given है वो question है Tn equals to Tn by 2 plus Tn by 4 plus Tn by 8 plus में n. N is a uh, function. So अब हम बेसिकली यहाँ पे क्या कर रहे हैं, यदि आप देखें तो यहाँ पे more than one recursive terms right hand side में है, मतलब थ्री टर्म्स हैं यहाँ पे रिकर्सिव टर्म, और n की वैल्यू जो फंक्शन हमें गिवन है वो n given है, तो इस इस n हमारा रूट नोड बन गया और उसके बाद में हम इस n की जगह ये वैल्यूज को सब्सटीट्यूट करते जाएंगे। तो सबसे पहले मैं n की जगह n by two substitute कर दूं तो ये n by two आ गया। उसके बाद मैं n की जगह मैं क्या करूं, n by four substitute कर दूं, या n by four substitute कर दिया। उसके बाद मैं n की जगह क्या सब्सटीट्यूट करूं, n by eight, मैंने n by eight substitute कर दिया। अगेन फर्दर हम लेबल को एक्सपांड करते जाएं तो यहाँ पे n की जगह आपको अगेन फिर क्या करना है, n by two, n by four, n by eight. तो n की जगह n by two जैसे ही मैंने सब्सटीट्यूट किया यहाँ पे तो ये हो गया मेरा n by four, क्योंकि टू ऑलरेडी था, टू आएगा तो फोर हो जाएगा। फिर n की जगह n by four, तो ये हो गया मेरा n by eight, four into two eight, ये वाला फिर देखें तो ये हो गया n by n by two into eight which is a sixteen. Now next one is n by four. तो सबसे पहले n की जगह n by two put करूंगा मैं, तो n की जगह n by put two put किया तो n by ये कितना हो गया एट। नेक्स्ट वन, n की जगह मैंने n by four किया तो n by four किया तो n into ये हो गया सिक्सटीन, फोर क्रॉस फोर सिक्सटीन, और ये किया फोर, n की जगह n by eight तो ये हो गया n by thirty two. Next one, इसको देखें अपन तो इसमें n की जगह सबसे पहले n by two put करेंगे तो ये हो गया n by sixteen. इसमें देखें n की जगह आप n by four करेंगे तो eight into four which is a thirty two. इसमें देखें तो n by कितना हो गया एट इंटू एट सिक्सटी फोर। यदि आप यदि इस पैटर्न को एनालाइज करें, अभी फिर यही होगा कि n की जगह n by two put करूंगा तो n by eight आ जाएगा, तो ऐसा हमारा चलता जाएगा। बट एक चीज़ आप यहाँ पे देखिए, सबसे मिनिमम यदि कहीं पे टाइम निकलेगा तो वो आपका लेफ्ट मोस्ट ट्री में निकलेगा, सब ट्री में, और सबसे मैक्सिमम टाइम आपका कहाँ पे आएगा, राइट मोस्ट सब ट्री का। अब हमें क्या करना है, बीच में, इनके बीच में कोई भी टाइम आ सकता है वो, बट इन दोनों के बीच में ही आएगा। तो मैं सबसे पहले क्या करूं, मैं हाइट कैलकुलेट कर लूं। मैं हाइट कैलकुलेट करूं लेफ्ट सब ट्री की, तो देखना आप क्या हो रहा है, यहाँ n है, यहाँ n by two है, यहाँ n by four हो गया, n by eight हो जाएगा, नेक्स्ट में n by sixteen हो जाएगा। मतलब यहाँ पर यदि अपन देखें तो n upon two to the power k के टर्म्स में हम यहाँ पे काम कर रहे हैं। Let us assume n upon two to the power k equals to one और n equals to two to the power k, तो k की वैल्यू यदि आप निकालेंगे तो log base में टू एन आ जाएगा। तो this is the height, k equals to log base में टू एन। अब बहुत सारे लोग ये सोच रहे होंगे हाइट निकालने की क्या ज़रूरत है, हम जब टाइम कॉम्प्लेक्सिटी फाइंड आउट कर रहे हैं।
जब k आप जब सीरीज बनाएंगे तो k की वैल्यू की रिक्वायरमेंट होगी, तो k की वैल्यू आप इस हाइट से ही लेंगे और ऑलवेज हम k की वैल्यू जो हाइट ऑलवेज लार्जर हाइट होती है वो हमें ऑलवेज लेफ्ट सब ट्री के पार्ट में मिलती है, तो हम उसी के अकॉर्डिंग चलेंगे। बट कभी-कभी यदि प्रीवियस वीडियो का क्वेश्चन देखें तो हाइट सेम आ रही थी, ठीक है। नाउ इसके लिए अपन देखें तो इसके लिए देखना एन बाई एट या एन बाई सिक्सटी फोर मतलब एट का स्क्वायर, नेक्स्ट आगे जाओगे तो एन बाई एट का क्यू आ जाएगा। तो let us assume n upon eight to the power k equals to one, तो n equals to eight k, और इसका यदि आप निकालेंगे तो लॉग n बेस में एट इक्वल्स टू k, k की वैल्यू आपकी ये निकल के आ गई। तो दिस इज द हाइट, ये राइट सब ट्री की हाइट हो गई लॉग एट और n। नाउ अब हमें क्या करना है, हर एक लेबल का टाइम कैलकुलेट करना है। तो देखना इस लेबल का टाइम कैलकुलेट करूं तो इस लेबल का टाइम n ही आ जाएगा। इस लेबल का टाइम कैलकुलेट करूं क्या है, n by two plus n by four plus n by eight. यदि आप इस लेबल का टाइम कैलकुलेट करेंगे तो यहां मैं करके बता देता हूं, n by two plus n by four plus n by eight. इसको जब सॉल्व करेंगे तो एलसीएम लेंगे तो एट आ जाएगा, यहाँ पे, यहाँ पे आ जाएगा फोर एन प्लस में यहाँ पे आ जाएगा टू एन प्लस में यहाँ पे आ जाएगा एन, तो ये हो गया आपका seven n divided by eight. तो ये इस लेबल का जो टाइम निकला वो seven n divided by eight निकला आपका। इस लेबल को जब आप सॉल्व करेंगे, सारे ये, ये जितने भी आपने रिकर्सिव टर्म्स निकाल सॉल्व किए हैं इन सबको जब एडिशन करेंगे तो इस लेबल का जो टाइम आएगा वो मेरा आएगा सेवन बाई एट का होल स्क्वायर एन, ये टाइम आएगा। नेक्स्ट लेवल पे ये बढ़ता जाएगा। तो यदि आप पैटर्न की बात करें और हम टाइम की बात करें तो ये टाइम निकलेगा T of n equals to n plus seven by eight n plus seven by eight का square n plus and so on, ऐसे चलता जाएगा। कहाँ तक, जो उसकी हाइट है लॉग एट एन माइनस वन तक चलता जाएगा। बट क्योंकि हम यहीं से पैटर्न को एनालाइज कर पा रहे हैं तो हमें आगे जाने की ज़रूरत नहीं है। देखिए अब यहाँ पे कैसे कर रहे हैं हम। आप यहाँ से n कॉमन ले लें, ये मैंने n कॉमन निकाल लिया, ये one plus seven by eight plus seven by eight का whole square plus and so on चलता जाएगा ये इस तरह से। अब इसको सॉल्व करें, यदि आप देख पा रहे हैं तो ये आपकी एक जीपी टर्म बन गई है, ठीक, ये आपकी जीपी है। तो जीपी के लिए हमारे पास में फॉर्मूला होता है, जीपी का फॉर्मूला होता है A upon one minus R common ratio. यहाँ पे आप सॉल्व कर लें, ए मतलब फर्स्ट टर्म, फर्स्ट टर्म कितनी हो गई आपकी वन अपॉन, ठीक, sorry A first term, first term one हो गई, वन माइनस आर की वैल्यू कितनी हो गई रेशियो सेवन बाई एट। जब आप इसको सॉल्व करेंगे, सॉरी ये तो मैं यहाँ पर डबल से लिख देता हूँ, ये हो गया हमारा one upon one minus seven by eight. जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा आपके पास में टोटल एट माइनस वन सेवन, तो यहाँ वन बाई एट आ जाएगा, तो एट ऊपर चला जाएगा, ये एट आ जाएगा। साथ में आपके साथ में क्या है यहाँ पे एन, तो मल्टीप्लाई एन, तो ये कितना हो गया आपका एट एन। सो यदि टी ऑफ एन टाइम की बात करें तो क्या आ गया आपके पास में eight n, eight is a constant, तो we can say that T of n equals to, क्योंकि यहाँ पर देखिए आप, यहाँ पे आपके पास में ये यदि हम हाइट लेकर चलते तो इस हाइट में और इस हाइट में दोनों डिफरेंस आता, तो ये बेस्ट केस बनता, ये वर्स्ट केस बनता, तो हम इसको थीटा के रिस्पेक्ट में लेकर चलेंगे, दोनों का average which is a T of n equals to theta of n. This is the time complexity of this question. Thank you so much.